Study IQ IS अब तयारी हुई affordable Tale of Two Assassinations इंदिरा गांधी और राजीव गांधी Welcome to Study IQ मेरा नाम है आधेश सिंग दोस्तों अभी कुछ महीने पहले आपने पढ़ा होगा कि कैसे जपैन के एक्स प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे की हत्या की गई क्या आपको पता है कि हमारे देश भारत में भी ऐसे दो किस्से हो चुके हैं? जिया, इंडिया में भी एक्स प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी और उन्ही के बेटे एक्स प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी की भी हत्या कुछ ऐसे ही की गई थी दूस्तों, इंदिरा गांधी और आजीव गांधी को आप अच्छे से जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं, तो हम आपको थोड़ा सा इनके बैक्ग्राउंड के बारे में बता देते हैं। राजीव गांधी को as a Prime Minister of India choose किया गया। राजीव गांधी इंडिया के अब तक के सबसे youngest PM हैं। उन्होंने 1984 से 1989 तक as a PM अपनी responsibilities निभाई। अब आएए जानते हैं कि इंदिरा गांधी जो इंडिया की इतनी famous personality थी, जिन्हें पूरे इंडिया की जनता इतना प्यार और सम्म 31 October 1984 को New Delhi के सफदर जंग रोड स्थित उनके घर पर की गई। 31 October 1984 को सुभे करीब 9 बजे इंदिरा गांधी PM आफिस से बाहर निकली। वो अपने आफिसर से किसी subject पर discussion कर रही थी। तब ही अचानक उन्हीं के security guard बेयंत सिंग ने अपनी service revolver से इंदिरा गांधी पर तीन गो सत्वंत ने तुरंत अपनी automatic carbon revolver की सभी 25 गोलियां इंदिरा गांधी पर चलाती। गोली लगने के जस्ट बाद इंदिरा गांधी को करीब 9 बजे डेली के Ames Hospital ले जाया जाता है। राजीव गांधी द्वारा PM पद की शपत लेने के बाद ही इंदिरा गांधी की मृत्यू की खबर पूरे इंडिया में अनौंस कर दी जाती है। गांधी की मौत की अनौंस्मेंट के बाद पूरे देश में एक दुख की लहर दोर जाती है। लेकिन उसी के साथ साथ देश के कई हिस्सों में हिंसक घटनाएं भी देखी जाती है। इन राइट्स ने सबसे ज्यादा देश की कैपिटल निउ डेली को अफेक्ट किया। राइट्स में सिख कम्यूनिटी को टागेट किया जाता है। क्योंकि उन्हें कहीं न कहीं इंदिरा गांधी की मौत का जिम्मेदार समझा जाता है। इन राइट्स में नियरली 3006 की मौत हो जाती है और 1000s of Sikhs injured होती हैं और crores of property का loss होता है। इंदिरा गांधी की murder mystery और innocent Sikhs की हत्या पूरे world में, media में एक important topic बन चुकी थी। सभी media agencies, political leaders और देश की जनता, इनकी मौत का reason जानना चाहती थी। बट इनकी मौत का कोई एक specific reason नहीं था। बट कुछ ऐसे tragic events थे जिसकी वजह से इंदिरा गांधी को अपनी जानगवानी पड़ जाती है। तो आईए जानते हैं इन events के बारे, reasons behind assassination of इंदिरा गांधी। इंडिया एक diverse country है, और Indian independence के बाद यहां different regions में अपने culture और diversity को protect करने के लिए rights होना एक आम बात हो गई थी। कोई language based separate state की demand कर रहा था, तो कोई ethnicity based किसी की demand से session की थी, तो किसी की autonomous state की। इसी context में PM इंदिरा गांधी के tenure के दौरान, पंजाब के अंदर कुछ ऐसे extremist groups का rise हुआ, जो अपना खुद का एक independent nation बनाना चाहते थे। इन extremist groups के according वो अपना एक अलग Sikh state बनाना चाहते थे। क्यूंकि उनका ऐसा कहना था, कि वो हिंदू religion के लोगों के बीच insecure feel करते हैं, और minority होने की वजह से उनके rights exploit किये जाते हैं। इस तरह के religion based separatism को लेकर Indian government का stand एकदम clear था, कि इसे किसी भी कीमत पर tolerate नहीं किया जाएगा। PM इंदिरा गांधी द्वारा Sikh separatist के demand को entertain करने का सवाल ही नहीं था, बलकि उन्होंने Sikh nationalism को control करने के लिए कई strategic actions लिए। PM इंदिरा गांधी के इं strict actions के response में, Sikh extremist groups ने 1980s में एक नया movement शुरू किया, जिसकी एक ही demand थी खालिस्तान, खालिस्तान यानि की Sikhs का एक separate nation, जिसके लिए ये Sikh groups Indian government से लोहा लेने के लिए तयार थे। इस movement को lead कर रहे थे जर्नेल सिंग भिंडरा वाले, जर्नेल सिंग एक Sikh extremist leader थे। जिसके government को वो force कर सके खालिस्तान नेशन बनाने के लिए। इन protests की वजह से पूरे Indian nation में life और property के heavy losses होने लगे। जर्नेल, Sikh holy center, golden temple को भी terrorist based camp की तरह use करने लगा। इन protests के बढ़ते cases के कारण, Indian citizens और political leaders ने government को Sikh extremist groups के against action लेने के लिए force करना स्टार्ट किया। Sikh rebellion को counter करने के लिए, Indira Gandhi government ने एक strategic counter plan बनाया, जिसका नाम Operation Blue Star रखा गया। Sikh pilgrimage site Golden Temple से Sikh extremist terrorist group को eliminate करना इस operation का main objective था। Golden Temple को इन groups ने अपना terrorist camp बना कर रखा था और काफी dangerous weapons की supply इस camp से हुआ करती थी। Operation Blue Star के अंडर terrorists को eliminate करना काफी tough task था। और इसी operation की वजह से Indira Gandhi ने काफी criticism भी face किया। बट उन्होंने anyhow इस operation को successful बनाने के लिए अपना decision चेंज नहीं किया। Operation Blue Star के तहट, Indira Gandhi ने 1st June 1984 को Indian Army को Golden Temple में raid करने का order दिया। Raid का सिलसिला करीब एक हफते तक चलता। इस attack में Golden Temple की property पर काफी huge impact आता है। और साथ में Golden Temple में छिपे militant groups की भी जान जाती है। जर्नेल सिंग की भी मृत्यू इसी attack में होती है। इस attack को कई लोगों ने appreciate किया, तो कुछ लोगों ने criticize भी किया। इस attack को appreciate इसलिए किया गया, क्यूंकि Indian Union की safety के लिए ये attack justified था। तो वहीं criticize इसलिए किया गया, क्यूंकि Indian government ने एक minority religious group पर barbaric attack किया। इस attack के बाद देश भर में हिंसा की कई घटनाएं देखी गए। इंदिरा गांधी को भी कई unknown sources से death threats आने लगे। इन protests के बीच इंदिरा गांधी की सुरक्षा की दृष्टी से उन्हीं के security guard बेंद सिंग का transfer किया जा रहा था, जो Sikh community से belong करते थे। लेकिन इंदिरा गांधी ने उनके transfer को ये कहते हुए cancel कर दिया, कि बेंद सिंग, उनके security guard कई सालों से हैं और उन्हें उन पर पूरा भरोसा है। Transfer को cancel करने का एक reason ये भी था, कि इंदिरा गांधी पूरे देश को ये message देना चाहती थी, कि अभी भी वो Sikh community के साथ कोई injustice और discrimination नहीं करती हैं। अब अपने security guard का transfer cancel करना ही, इंदिरा गांधी की सबसे वड़ी भूल सावित होगी, ये उन्हें भी कहां पता था। इंदिरा गांधी के murder के बाद पूरे देश में religion और political basis पर riots होने लगते हैं। इन riots में इंदिरा गांधी के supporters ने Sikh community के हजारों लोगों पर violent attacks किये, जिसमें कई innocent Sikhs की जान जाती है और millions की property का loss होता है। इस दोरान देश की peace और harmony बुरी तरह से effect होती है। खैर इंदिरा गांधी की मौत के बाद हुए Sikh rights अपने आप में एक अलग कहानी है। अपने आज की topic पर वापस आते हैं। और PM इंदिरा गांधी की assassination story के बाद अब बात करते हैं राजीव गांधी की assassination story की. assassination of राजीव गांधी राजीव गांधी की हत्या 21st May 1991 को तमिल नाडू के श्री पेरुम बुदूर नाम के शहर में suicide bombing से हुई। इस bombing के दोरान राजीव गांधी के साथ एट लीस्ट 14 लोगों की और जान जाती है। स्री पेरुम बुदूर चिन्नाई के पास एक छोटा सा टाउन है जहांपर एक election rally organize की गई थी। इसी rally में एक suicide bomber द्वारा राजीव गांधी की हत्या कर दी जाती है। ये suicide bomber धानू नाम की एक महिला थी और proper investigation के बाद ये मालूम चलता है कि इस मौत की साजिश के पीछे श् आखर श्री लंकन organization LTE को क्यों जिम्मेदार ठहराया जाता है। और ऐसे क्या tragic events थे जिसकी वज़र से राजीव गांधी की हत्या की जाती है। बहुत सी तमिल organizations ने fight करना शिरू कर दिया था। और इसमें सबसे बड़ा extremist organization था LTE जिसका full form Liberation Tiger of Tamil Elam था। ये काफी strong militant group था जिसने श्री लंकन government की नींद उड़ा कर रख दी थी। LTE का main motive श्री लंका के eastern और northern portions को अलग करके एक separate Tamil nation बनाना था। इधर श्री लंकन सरकार द्वारा तमिल्स पर किये जा रहे अत्याचारों का असर इंडियन politics में भी होने लगा था। Indian PM के उपर Indian tamils द्वारा श्री लंकन tamils के rights को protect करने का pressure create किया जा रहा था। ऐसे में अगर Indian government श्री लंकन tamils के rights को protect नहीं करती तो इंडिया में भी एक तरह का conflict या mass movement हो सकता था। इंडिया के सभी political leaders यही चाहते थे कि श्री लंका में किसी भी तरह का कोई बटवारा ना हो और दोनों ethnic groups में peace establish हो और श्री लंकन tamils को उनके political, social और economic rights दिये जाएं। As per Indian political experts अगर श्री लंका का division होता है तो श्री लंकन tamils की वजह से Indian state Tamil Nadu को काफी problems face करनी पड़ जाती और इसी कारण इंडिया बार-बार श्री लंका के internal affairs में interfere कर रहा था। ताकि आगे चल कर Indian union को कोई problem face ना करनी पड़े। श्री लंकन government को भी एहसास हो जाता है कि LTTE को control करने के लिए और civil war की situation से निकलने के लिए भारत की मदद ली जा सकती है। और इसी के तहट दोनों देशों के बीच 1987 में peace accord sign किया जाता है। और इसी incident को राजीव गांधी की मौत का सबसे बड़ा reason माना जाता है। इस agreement को राजीव गांधी ने 29th July 1987 को श्री लंकन प्रेजिडेंट J.R. जयवर्धने के साथ श्री लंका में sign किया। इस peace accord के तहट श्री लंकन government तमिल्स को self-government rights और better living conditions प्रवाइड करने के लिए ready थी। शर्त बस इतनी थी कि तमिल militant groups अपनी सभी military activities को खत्म कर दे। इस accord का main objective श्री लंका को ethnicity के basis पर divide होने से रोकना था। लेकिन LTTE chief प्रभाकरण के according peace accord केवल कुछ दिनों तक श्री लंकन तमिल्स की problem solve कर सकता था। उनका मानना था कि long term में उनकी problems केवल एक separate nation के establish होने के बाद ही solve हो सकती है। यानि कि प्रभाकरण इस peace accord के पक्षमें नहीं थे। हाना कि accord साइन होने से एक दिन पहले यानि 28 जुलाई को PM राजीव गांधी प्रभाकरण से मिलते हैं और कुछ घंटों की meetings के बाद वो प्रभाकरण को इस peace accord को accept करने के लिए मना लेते हैं। प्रभाकरण इस matter पर राजीव गांधी से दोबारा meeting करना चाहता था। लेकिन राजीव गांधी उनसे दोबारा meeting किये बिना कुलंबो के लिए रवाना हो जाते हैं। और वहाँ जाकर peace accord को श्री लंकन प्रेजिडेंट के साथ साइन कर लेते हैं। Peace Accord साइन करते समय LTE के किसी representative को बुलाया तक नहीं जाता। Accord साइन करने के बाद Indian PM राजीव गांधी ने एक और strategic decision लिया और वो था Indian Peace Keeping Force यानि IPKF को श्री लंका में deployment के लिए भेजना। यहां गौर करने वाली बात यह है कि IPF को deploy करने का कोई भी decision और clause उस peace accord में था ही नहीं जिसे Indian PM और श्री लंकन government ने साइन किया था। फिर भी IPKF को deploy करने का एक specific reason था। वो reason यह था कि accord साइन करने के जस्ट एक दिन पहले ही कुलंबो में काफी rights हुए थे। और rights इतने strong थे कि कुलंबो के President House का एक portion जला दिया जाता है। और इसी reason की वजह से श्री लंकन President ने राजीव गांधी से यह कहा कि वो जाफना से श्री लंकन armed forces को वापस बुलाना चाहते हैं। और जाफना और चिनाकोडली में security purpose के लिए श्री लंकन armed forces की जगह Indian Air Force deploy की जाए। और इसके कुछ घंटों के ही अंदर Indian Air Force को श्री लंका आने का order दे दिया जाता है। IPKF का main task था श्री लंका के civil war को खत्म करके वहां के ethnic groups में peace establish करना। IPKF का एक objective war था जिसमें उन्हें श्री लंकन militant group से surrender करवाना था और उनसे सारे weapons वापस लेना था। इसी बीच 3rd August 1987 को प्रभाकरन जाफना पहुँच जाते हैं और अपने हतियार डालने के लिए तयार भी हो जाते हैं। लेकिन तभी प्रभाकरन को कुछ secret sources से ये खबर मिलती है कि LTTE के opponent groups को Indian Intelligence Agency raw weapons supply कर रही है जिससे वो LTTE के साथ fight कर सकें। इस information के मिलने के बाद LTTE ने weapons IPKF को surrender करना बंद कर दिया और दोबारा arms एकठा करना शुरू कर दिया। इसी बीच LTTE के एक member जिनका नाम थिलीपन था वो एक hunger strike पर चले जाते हैं। उनके demand थी कि Indian Sri Lankan Peace Accord को उसके true letter and spirit में implement किया जाए। लेकिन कुछी दिनों में उनकी मृत्य हो जाती है, जिससे LTTE group नाराज हो जाते हैं। और श्रिलंका में फिर से काफी riots होने लगते हैं। 17 LTTE military men को arrest कर लिया, जिसमें श्रिलंकन government का full support IPKF भी करता है। लेकिन इस arrest से नाराज LTTE members इंडिया के भी against हो गए। और बात इतनी बढ़ चुकी थी कि LTTE ने IPKF को भी war के लिए challenge करना start कर दिया। और इंडियन government ने भी IPKF को LTTE को पूरी तरह से खत्म करने के order दे दिये। LTTE को इस तरह से खत्म करने के Indian government के order को इंडिया की other political parties ने जम कर oppose किया। और इंडिया के तमिलनाडू state में IPKF को वापस बुलाने के लिए भी कई protests और movements हुए। जैसे की Rail Rocco Movement। इंडियन political parties के अलावा इंडियन citizens ने भी इस action का जम कर विरोध किया। IPKF जिसे श्रिलंकन government के कहने पर ही Indian government ने भेजा था। उसका श्रिलंकन government ने भी विरोध करना शुरू कर दिया। और एंड में LTE का favor करना start कर दिया। LTE को भी IPKF से हारने का डर था। क्योंकि IPKF वार के दौरान काफी हद तक LTE के members को मारने में successful होता है। और इसी reason की वजह से LTE ने श्रिलंकन government के साथ one-to-one dialogue meeting attend की। इसी बीच 1989 में श्रिलंका में new elections होते हैं। और उसमें श्रिलंका के नए president आर प्रेमिदासा choose किये जाते हैं। आर प्रेमिदासा LTE को full support करते हैं। इंडिया में भी PM के लिए fresh election होते हैं जिसमें राजीव गांधी की हार होती है। और VP सिंग को इंडिया का नया prime minister choose किया जाता है। VP सिंग IPKF को वापस इंडिया बुलाने का decision लेते हैं। और 24 March 1990 को IPKF इंडिया वापस आती है। कुछ political reasons की वजह से इंडिया में दोबारा fresh elections होते हैं। कहीं न कहीं LTTE को लगता था कि अगर आजीव गांधी दोबारा PM बनते हैं तो वो फिर से IPKF को श्रिलंका भेज देंगे। जिससे LTTE पूरी तरह से destroy हो जाएगा। ऐसी situation arise ना हो। इसलिए elections के कुछ दिन पहले ही 21st May 1991 को एक election rally के दौरान LTTE ने राजीव गांधी की हत्या करवा दी। Conclusion तो दोस्तों ये थी हमारे former PM इंडिरा गांधी और राजीव गांधी की assassination story। आप यहां समझ सकते हैं कि कैसे कुछ ethnic issues, political issues की वजह से हमारे दोनों PMs को अपनी जान गवानी पड़ी। अगर इंडिरा गांधी ने operation blue star न किया होता और आजीव गांधी ने अगर IPKF को श्रिलंका में deploy न किया होता तो इन दोनों को अपनी जान इस तरह नहीं गवानी पड़ती। बट पंजाबी और तमिल ethnic conflicts की वजह से इंडिया और श्रिलंका दोनों ही कंट्रीज में civil war की नौबत आ सकती थी जिसमें लाखों लोगों की जान जा सकती थी और दोनों कंट्रीज को न चाहते हुए भी divide होना पड़ता। क्या इन दोनों ethnic issues को solve करने का कोई और multi-pronged approach नहीं था। अपनी राय comment box में जरूर लिखें।